नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल LPatel में। आज हम बात करेंगे स्वराज की नौ सौ उनहत्तर एफी वेरिएंट की। ये फाइव स्टार में ऑप्शन आता है और इसकी हम पूरी डिटेल जानेंगे, क्या इसके अंदर खास दिया गया है और किस तरीके से किसान भाइयों के लिए इसमें नए नए फीचर्स लाए हैं और कितने एचपी में इसे निकाला गया है। सबसे पहले बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सामने स्वराज लिखा हुआ दिख जाएगा और जैसे कि नौ सौ तिरसठ आता है, सेम स्टाइल में इसे डिज़ाइन किया गया है। swaraj 969 FE लिखा हुआ है। यहाँ पर साइलेंसर के लिए प्रोटेक्शन दिखे ताकि कलर ख़राब नहीं हो ट्रैक्टर का। यहाँ आगे आप फाइव स्टार लगा हुआ देख सकते हैं, नीचे S T four by four और सिंस नाइनटीन सेवेंटी फोर से ये बन रहा है ऐसा लिखा हुआ है। वहीं अगर हम दूसरे साइड देखते हैं तो सेम स्टाइल में आपको दिखेगा कि swaraj 969 FE वेरिएंट ये दिया गया है। अब अगर आप फ्रंट से देखते हैं तो इसमें वन फिंगर टच बोनेट दिया है, मतलब एक फिंगर से आप इसे टच करके ऊपर उठा सकते हैं, ऐसा कंपनी का कहना है। सामने अगर आप देखोगे तो इसमें एक बड़ा सा सिलेंडर दिया है जिससे ये ओपन होता है। वही सामने बहुत सारे तामझाम लगे हुए हैं जिसमें एक पावर स्टीयरिंग के लिए अलग से ऑयल कंटेनर दिया हुआ है और उसके ऊपर छः इंच का एयर फिल्टर ड्राई टाइप का दिया हुआ है। लेकिन हम बात करते हैं इसके मेन पार्ट, इसके इंजन की, तो इसका इंजन जो है वो छाछठ से सत्तर एच पी कैटेगरी ऐसा कंपनी का कहना है। ये इंजन फोर स्ट्रोक है, टर्बो चार्ज है और इसके साथ इंटरकूलर है। उसी के साथ इसमें ई जी आर भी कॉम्बिनेशन में दिया गया है। वहीं ये तीन सिलेंडर इंजन है जिसका बोर स्ट्रोक एक सौ दस का है और डिस्प्लेसमेंट जो है वो चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी का है। वहीं अगर हम स्ट्रोक की बात करें तो एक सौ बाईस एम एम का दिया गया है। अगर हम इसके रेटेड आरपीएम की बात करें तो ये दो हज़ार रेटेड आरपीएम पे काम करता है। और ये सामने आप देख रहे होंगे ये इंटरकूलर में हवा जाने के लिए, जिससे कि हवा ठंडी होकर वापस टर्बो में जाती है और फिर टर्बो वापस उसे इंजन में डालता है। इसके अंदर ये पूरी प्रोसेस दी गई है। इसमें ये एक साइड टर्बो लगा हुआ है जिसकी आपको दिख रहा होगा, बाहर साइड में टर्बो लगाया है जिससे कि आपके इंजन के अंदर पावर को बढ़ाई जा सके। वैसे अगर देखा जाए तो ये इंजन नौ सौ तिरसठ का ही है जिसे इन्होंने पावर अप करके नौ सौ उनहत्तर को बनाया है। इसके अंदर एक्स्ट्रा में टर्बो चार्ज आपको दिखेगा जो कि ये रेड कलर की पाइपिंग और काफ़ी शानदार लुक में दी हुई है। अब अगर हम देखते हैं इसकी और डिटेल तो यहाँ पर आपको ई सी यू यूनिट दिख रही है जो कि कंट्रोल करती है एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन को, मतलब ई जी आर को। वहीं अगर हम देखें तो ये तीन सिलेंडर का इंजन है और काफ़ी भारी भरकम दिखाई देता है। उसी के बाद अगर हम इसकी क्लच की बात करें तो इसका डबल क्लच दिया गया है और ये पूरे बारह इंच का बड़ा क्लच लगाया गया है जो कि अभी तक जो है ट्रैक्टर सीरीज़ में सबसे बड़ा साइज़ आता है। दूसरे साइड से व्यू करें तो यहाँ पर आपको दो पंप दिख जाएंगे। ये दो पंप में से एक हाइड्रोलिक के लिए है और एक पावर स्टीयरिंग के लिए है। उसी के साथ आपको बाहर साइड में बैटरी दी गई है और अगर आप देखेंगे तो उस पर स्वराज की ब्रांडिंग दिखेगी। वहीं अगर हम इसके टर्बो को देखें तो इसका जो टर्बो है उसके अंदर ऑयल की सप्लाई जो है इंजन के तरफ से आई है। इसका मतलब ये है कि इसके इंजन के ऑयल का विशेष रखरखाव आपको करना होगा।
फोर व्हील की बात करें तो इसके अंदर क्रारो कंपनी का फोर व्हील लगाया गया है, जो कि फ्रंट व्हील ड्राइव करने के लिए दिया गया है और ये बबल पिनियन रिडक्शन के साथ आता है, जिससे कि आपको काफ़ी ज़्यादा टर्निंग मिल जाती है। अगर आप ट्रैक्टर को टर्न करेंगे तो आपको टर्निंग रेडियस काफ़ी ज़ोरदार मिलेगी। और इसका जो पावर स्टीयरिंग दिया गया है वो ऊपर की साइड दिया गया है, डुअल साइड एक्चुएशन वाला दिया गया है, जिससे कि ड्राइवर को लोड नहीं पड़ेगा और आसानी से आपका ट्रैक्टर जो है वो मुड़ जाएगा। काफ़ी शानदार लुक में ये दिख रहा है, मुझे तो काफ़ी पसंद आया इसका ये जो फोर व्हील ड्राइव ये सिस्टम है ये। और ये दो कट में दिया गया है, जिसको भी मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले अगर हम इसके ब्रेक की बात करें तो ये सस्पेंडेड पेडल में दिए गए हैं और ये oil immersed multiplate disc brake दिए गए हैं, जो कि अभी के समय में ट्रैक्टर में काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं। उसी के साथ इसमें एक ये सेपरेटर दिया गया है, जो कि हाइड्रोलिक ऑयल को साफ़ करने के लिए लगाया गया है। इसका क्या काम है ये तो कंपनी बताएगी, लेकिन ये एक नया इंट्रोड्यूस इसमें किया है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये दो पार्ट में बनी हुई है, तो मैंने आपको ये दिखाया कि इसमें बीच में एक ये सपोर्टर लगा हुआ है, जिससे कि ये आगे सप्लाई करती है, जो कि काफ़ी अच्छी दिखती है। अब अगर हम इसके ऊपर बैठ कर देखें तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी बड़ी फील आएगी, मतलब हाइट इतनी ज़्यादा लगती है, ऐसा लगता है हाथी के ऊपर बिठा दिया हो। और ये है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि नौ सौ तिरसठ जैसा ही दिख रहा है। कुछ इंडिकेशन इसके अंदर ज़्यादा दिए गए हैं जो कि हाईलाइटेड में है। वहीं स्टॉपर स्विच काफ़ी बड़ा कर दिया है, मतलब आप दूर से बैठ के उसको खींच सकते हैं। मैंने इसे ट्राई करके देखा तो काफ़ी बढ़िया स्टाइल में इसे दिए गया और काफ़ी नरम है, आसानी से आप ट्रैक्टर को इसमें बंद कर सकते हैं। वहीं देखते हैं तो इसके अंदर हॉर्न जो है स्टेयरिंग के अंदर आता है, जो कि स्वराज की खासियत है, हालांकि सभी ट्रैक्टर कंपनियों को देना चाहिए। अब अगर हम इसकी गियर बॉक्स की बात करें तो ये कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स है, जिसमें बारह फॉरवर्ड आते हैं और तीन रिवर्स आते हैं। जितने ज़्यादा फॉरवर्ड गियर आएंगे उतना आसान रहता है ट्रैक्टर को सभी इम्प्लीमेंट पर ड्राइव करना और डीजल की बचत भी होती है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि इसके अंदर बारह फॉरवर्ड और तीन रिवर्स वाला गियर बॉक्स दिया है, जो कि अच्छा गियर बॉक्स है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। ये जो गियर बॉक्स है ये नौ सौ तिरसठ में भी आता है, लेकिन इसमें इसकी स्पीड बढ़ा दी गई है। तैंतीस किलोमीटर पर हावर की स्पीड इसमें ज़्यादा कर दी गई है, ऐसा कंपनी का कहना है। अब हम इसे ड्राइव करेंगे तभी पता चलेगा कि इसकी इतनी पावर बढ़ाई है या नहीं बढ़ी है। ये सब चीज़ें क्लियर होती है जब आप ट्रैक्टर को ड्राइव करते हैं तब। उसी के साथ नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल लॉक दिया है, जो कि आप लिफ्ट को ऊपर लॉक करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। हाइड्रोलिक की बात आ ही गई है तो इसमें फिंगर टच हाइड्रोलिक दी गई है, जो कि ए डी डी सी टाइप की आती है और उसी के नीचे डिफरेंशियल लॉक लगाया गया है। साइड से अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर ऑक्सिलरी वॉल्व का सिस्टम दिया गया है, जिससे आप पल्टी प्लाऊ एम बी प्लाऊ चला सकते हैं। उसी के साइड से अगर आप देखेंगे तो ये एक चार्जिंग के लिए डब्बा दिया गया है, जिससे कि आप अपना मोबाइल इसमें रख के चार्ज कर सकते हैं। इसे चार्जिंग बॉक्स कहते हैं इंग्लिश में।
वहीं अगर हम दूसरे साइड देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें एक सेपरेट क्लच दिया गया है जो कि पीटीओ के लिए दिया गया है अलग से, जिसे डबल क्लच कहा जाता है। ये भी पूरे 12 इंच का है। उसके साइड से आपको कार टाइप का पार्किंग ब्रेक दिख जाएगा जो कि कंपनी ने लाई है नया। वहीं अगर आप देखेंगे साइड से तो ये पीटीओ को आठ फॉरवर्ड और दो स्पीड में रिवर्स रोटेट कराने के लिए, जिसे मल्टी स्पीड रिवर्स कंपनी कहती है। उसके साइड से एक गियर दिया है जिसमें आप फोर व्हील को इंगेज और डिसइंगेज कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम इसके बैक एंड की बात करें तो ये भारी भरकम दिया गया है, इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ऐड कर दी गई है। सबसे पहले अगर आप ऊपर देखेंगे तो इसमें ऑक्सिलरी वॉल्व का सिस्टम दिया गया जो कि अलग ही दिखता है और काफ़ी आसानी से आपको ऑपरेट करने में मज़ा आएगा। अब अगर हम इसके हाइड्रोलिक की बात करें तो ये 2200 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ आती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा लिफ्टिंग कैपेसिटी है। और थ्री पॉइंट सेंसिंग है जो कि आप देख सकते हैं, इसमें तीन अलग अलग पॉइंट है और इसके अंदर पहले से मॉडिफिकेशन कर दी है ताकि सेंसर की जो स्पीड है वो बढ़ाई जा सके। नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पीटीओ है, उसी के साइड से ये एक गियर दिया है जिससे कि आप खुद अकेले ही हाइड्रोलिक को किसी भी इम्प्लीमेंट में लगा सकते हैं। ये स्वराज का रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है। और ये एक गियर दिया है पीटीओ को 540 और 540 इकॉनमी में चलाने के लिए, जिससे कि आपको रोटावेटर पर काफ़ी ज़्यादा स्पीड मिल जाती है इस ट्रैक्टर में। वहीं अगर हम इसके एक्सल की बात करें तो इसका जो एक्सल दिया गया है ये क्राउन पिनियन रिडक्शन वाला एक्सल दिया गया है। उसी के साथ अगर हम इसकी पीटीओ एचपी की बात करें तो सत्तावन एचपी की इसकी पीटीओ है। वैसे छप्पन दशमलव नौ एच पी आती है, लेकिन सत्तावन आप कह सकते हैं। उसी के साथ इसके फ्रंट टायर नौ पाँच चौबीस के और सोलह नौ अट्ठाईस के रेयर टायर है फोर व्हील ऑप्शन में, और सात पचास सोलह के फ्रंट टायर आते हैं टू व्हील ऑप्शन में। ये जो ट्रैक्टर है काफ़ी ज़्यादा डिमांड में आ रहा है किसानों का, इसीलिए हमने इसका वीडियो बनाया है ताकि किसान भाई हमारे चैनल से जुड़े रहें।